तो जब कभी कुछ मीठा खाने का मन कर रहा हो या फिर बसंत पंचमी आ रही है, उस पर अगर भोग लगाना हो ना तो बस फटाफट से ये ये वाली रेसिपी बनाइए एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट के साथ, जो कि बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में तो बहुत ही आसान है। तो चलिए देख लेते हैं भाई वो सीक्रेट क्या है, जिसकी वजह से ये बनेगा बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। लुक जितना प्यारा आया है खाने में तो उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने ले लिया हुआ है एक कप के जितना बेसन। बेसन को छान कर लेना है। अगर वज़न में देखेंगे ना तो ये सौ से डेढ़ सौ ग्राम के जितना है। तो इसमें मोटा बेसन या पतला बेसन कोई भी ले सकते हैं। तो ये देखिए, बेसन को हमने ले लेना है। अब आप सोच रहे होंगे, भाई ये तो बेसन ही है, इसमें सीक्रेट क्या है? तो वेट कीजिए, आगे देखते जाइए। बहुत ज़्यादा पसंद आएगी ये रेसिपी आपको। तो आप इसे आराम से कान्हा जी को भी भोग लगा सकते हैं या बसंत पंचमी पे जैसे पीली चीज़ें ही भोग में लगती हैं ना तो ये बहुत ही अच्छे से आप इसको बना सकते हैं। तो अब इसमें हम डाल देते हैं दो चम्मच के जितना सूजी। जी हाँ ये बहुत ही सीक्रेट है और खाने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें क्या ऐसा डाला है। टेस्ट बहुत ही ज़्यादा शानदार आता है इसका, लेकिन हाँ बहुत ज़्यादा भी नहीं डालिएगा, नहीं वरना आपका जो सीक्रेट है ना वो हर किसी को पता चल जाएगा। तो सिर्फ दो छोटे चम्मच ही ऐड करना है बारीक वाली सूजी। और जितना हमने बेसन लिया था ना उतना ही हमें घी डालना है, मतलब एकदम भर के कप नहीं, उससे थोड़ा सा कम डालिएगा। अगर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी दोनों की बराबर रखेंगे ना तो हलवा तो काफ़ी टेस्टी लगता है, लेकिन खाने में ना घी बहुत ज़्यादा आता है। तो अगर आपको एकदम बहुत घी वाला पसंद है तो ऐड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर आधा घी अभी हम डालेंगे, आधा घी हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो आप चाहें तो जितना बेसन लिया था उतना ही घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बेसन घी या पानी बहुत ज़्यादा सोख करता है। और अब इसे क्या करना है ना, बस बीच में स्टार्टिंग पे आप गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिए, बीच बीच में लो भी करते रहिएगा, जिससे कि ये बेसन जले नहीं और बहुत ही अच्छे से भुन जाए। जब आप इसको धीमी आंच पर भूनेंगे तो बहुत ही सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है, आपको खुद पता चल जाएगा कि आपका जो बेसन है वो बहुत ही अच्छे से भुनने लगा है। और जब ये अच्छे से भुन जाएगा ना तो जो इसका कलर है वो भी चेंज हो जाएगा। अभी आपको लग रहा होगा इतना घी डालने के बाद भी कि इतना ये ड्राई क्यों है, क्योंकि अभी बेसन कच्चा है। तो जैसे जैसे आप इसको भूनते रहेंगे, बेसन भुनता रहेगा ना, जब बेसन अच्छे से भुन जाएगा तो जो घी है ना वापस से वो रिलीज़ करने लगेगा। तो वैसे बसंत पंचमी के लिए ना हमने अपने चैनल पर बहुत सारी रेसिपीज़ अपलोड की है। अगर आप केसरी हलवा देखना चाहते हैं या फिर बेसन के हलवे की एक रेसिपी और हमने शेयर की है, या फिर पीले वाले चावल, जर्दा चावल, बहुत सारी रेसिपीज़ अपलोड की है। बेसन के लड्डू, मतलब आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं और रेसिपी को ट्राई भी कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से बताया है हमने। तो ये देखिए भाई, बेसन को भूनते भूनते काफ़ी टाइम हो चुका है। टोटल मतलब सात मिनट तो हो ही चुके हैं एकदम धीमी आंच पर।
और ये देखिए, अब जो घी है ना, काफ़ी अच्छे से बेसन जो है वो छोड़ने लगा है और आप देख सकते हैं एकदम ये लिक्विड फॉर्म में आ चुका है और कलर भी इसका चेंज हो चुका है, खुशबू तो बहुत ही बढ़िया आ रही है बेसन की। जब बेसन भुनता है ना तो पूरा किचन आपको महकने लगता है। तो अब इसी टाइम पे हमें ऐड करना है चीनी। तो भाई चीनी की क्वांटिटी जितना हमने बेसन लिया था ना, उतना ही आप इसमें चीनी डालिएगा। ये मेज़रमेंट एकदम परफेक्ट होता है एक हलवे के लिए। ये मेज़रमेंट ऐसा रहता है ना कि इसमें आपका हलवा जो है वो एकदम परफेक्ट मीठा बनता है, ना तो कम ना तो ज़्यादा। अगर आप मीठा कम खाते हैं तो एक चम्मच कम कर दीजिएगा, ज़्यादा खाते हैं तो एक से दो चम्मच चीनी इसमें और ऐड कर सकते हैं। बाकी ये मेज़रमेंट आपकी पूरी लाइफ काम आएगा, बहुत ही एकदम सही तरीका है ये। कभी बनाकर देख लीजिएगा, एकदम सही आएगा इसका जो मीठापन है। अब बारी आती है पानी ऐड करने की। तो एक कप बेसन, दो चम्मच सूजी के लिए इसमें हम तीन कप पानी ऐड करेंगे। सेम वही कप से हम सारे मेज़रमेंट कर रहे हैं जिससे कि हमने बेसन को लिया हुआ था। तो आप कोई कटोरी, कप या ग्लास का मेज़रमेंट करके बनाएँगे ना तो आपका हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा, अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो भी। तो पानी हमने डाल दिया है, अब गैस की फ्लेम को हम मीडियम पे करेंगे क्योंकि जो बेसन है ना, वो पानी को बहुत ही जल्दी से सोख कर लेता है। तो बस इसे अब हम चलाते जाएँगे ताकि ये कच्चा भी ना रहे। तो गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कीजिएगा और बस इसे चलाते रहिएगा। इसमें कोई लम्स वगैरह नहीं बनते हैं क्योंकि इसमें हमने सूजी भी ऐड किया है ना तो उसकी वजह से बहुत ही ईजिली ये जल्दी से घुल मिल जाते हैं। देख सकते हैं, कोई लम्स नहीं है, बस हाँ तुरंत आप जल्दी से मिक्स कीजिएगा पानी डालने के बाद। तो अब इसकी जो कंसिस्टेंसी है, वो बहुत ही जल्दी से ठीक होने लगती है क्योंकि बेसन है तो आप जानते ही हैं ना कि बेसन बहुत ही जल्दी से पानी हो या घी हो, बहुत ज़्यादा सोख करता है। तो बस इसे चलाते रहेंगे जब तक कि पानी थोड़ा सा सूख नहीं जाता है और जो ये हलवा है अच्छी सी कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता है। और ये देखिए, जब इस तरीके के बबल्स आने लगे ना, तब थोड़ा जो है केयरफुली कीजिएगा क्योंकि इसके छींटे ऊपर तक आते हैं। तो हम ये हलवा बसंत पंचमी के लिए बना रहे हैं ना तो इसीलिए हमने इसमें थोड़ा सा food कलर ऐड किया है। इससे कलर बहुत प्यारा आता है। अब यहाँ पे हमने कुछ ड्राई फ्रूट को बारीक चॉप करके लिया हुआ है, जिसमें हमने पिस्ता, काजू और बादाम लिए हैं। आप चाहें तो आप इसमें किशमिश, चिरौंजी या जो भी आपको पसंद हो, नारियल वगैरह भी डाल सकते हैं। थोड़ा इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो बस अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको food कलर नहीं पसंद है ना तो बिल्कुल मत डालिएगा, स्किप कर दीजिएगा। अब ये जो बचा हुआ घी था, हमने स्टार्टिंग में जो बचाया था, आधा ही डाला था ना तो वो आधा घी हमने अब डाल देना है, जबकि आपका हलवा एकदम फाइनल रेडी हो जाएगा तब। इससे आपका घी जलेगा भी नहीं और लास्ट में जब आप डालेंगे ना तो हलवे की जो शाइनिंग होती है बहुत अच्छी रहती है और टेस्ट भी बहुत ही मज़े का आता है।
तो हलवा तो हमारा बन चुका है। अगर आपको इसे तुरंत खाना है ना तो ये कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर आपको इसे बहुत देर ठंडा करके खाना है तो फिर आप इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा और ऐड कर सकते हैं, लेकिन गर्म पानी। लेकिन अब ये देखिए, हलवा बहुत ही अमेजिंग लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। इसका लुक बहुत प्यारा लग रहा है, कितना स्मूथ बना हुआ है ना, और खाने में इसका टेस्ट इतना शानदार है ना कि एक बार इस तरीके से बना कर देखिएगा, गारंटी है आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए अब इसकी हम सर्व कर लेते हैं इसको। तो बसंत पंचमी के लिए हमारा ये बेसन का बहुत ही सीक्रेट और सुपर टेस्टी हलवा बनकर हो चुका है रेडी। थोड़े से पिस्ते से इसकी गार्निशिंग कर देते हैं, जिससे इसका लुक और भी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगे। तो ये देखिए, लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर, बहुत ही ज़्यादा यूनिक और अमेजिंग बना हुआ था। मतलब अमेजिंग तो कुछ भी नहीं है, बस आप ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, ये हलवे की रेसिपी आपको कैसी लगी, उम्मीद करते हैं पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं ये हलवा बहुत ही मस्त लग रहा है ना, सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना हुआ था, ट्राई कीजिएगा। हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में।